Hello children, myself Jagdamba Singh welcomes you are in POLITICAL SCIENCE class. बच्चों, आज गणतंत्र दिवस है, सरस्वती पूजा है और वसंत पंचमी है, तो इन तीनों त्योहारों की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज हम लोग बिल्कुल एक फ्रेश बुक और एक फ्रेश लेसन के साथ शुरुआत करेंगे। जो आपकी बुक है क्लास इलेवेंथ की, इंडियन CONSTITUTION एट वर्क, उसको हम लोग आज शुरू करने वाले हैं उसके फर्स्ट चैप्टर से, जो कि CONSTITUTION वाई एंड HOW है। इसमें आज हम लोग CONSTITUTION के बारे में समझने की कोशिश करेंगे इस पूरे चैप्टर में। तो बच्चों, आज बड़ा शुभ दिन है, गणतंत्र दिवस है, रिपब्लिक डे है, और इस दिन ही CONSTITUTION हमारा बना था इन 1950। तो CONSTITUTION के बारे में आज के दिन से शुरुआत हो रही है बताने की इस चैप्टर की। तो बड़ा शुभ दिन भी है जिस दिन हम लोग इस चैप्टर को शुरू कर रहे हैं। तो उम्मीद है कि पूरे लेसन में आप मेरे साथ बने रहेंगे और आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा जो भी चीज़ें आपकी बुक में दी गई हैं। तो आइए शुरू करते हैं, CONSTITUTION को जानने की कोशिश करते हैं कि CONSTITUTION वाई एंड HOW, और इसका ये आज फर्स्ट पार्ट है। अगर CONSTITUTION को जानना है तो सबसे पहले उसके फंक्शंस को जानना चाहिए। उसके फंक्शंस को जानकर हम लोग बहुत आराम से CONSTITUTION को समझ सकते हैं। तो आइए कुछ बेसिक चीज़ें CONSTITUTION की जो हैं उसके फंक्शंस उनको समझेंगे कि CONSTITUTION allow coordination and assurance, कि ये कोऑर्डिनेशन और एश्योरेंस करता है CONSTITUTION. तो इन शब्दों को ज़रा समझने की कोशिश करते हैं कि we find variety of diversity in our society. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हर एक सोसाइटी में डाइवर्सिटी पाई जाती है, जिसको हम लोगों ने क्लास टेंथ में बहुत अच्छी तरह से पढ़ा है कि सोसाइटी फुल ऑफ डाइवर्सिटीज़ होती है, बहुत तरह की डाइवर्सिटीज़ होती हैं, लाइक डिफरेंट प्रोफेशंस होते हैं लोग के, डिफरेंट एबिलिटीज़ लोग की होती हैं, क्षमताएं अलग-अलग होती हैं लोगों की, कोई कुछ कर सकता है तो कोई कुछ कर सकता है। डिफरेंट हॉबीज़ होती हैं लोगों की, अलग-अलग रुचि चीज़ों में होती हैं लोगों की, एक तरह की रुचि सबकी नहीं होती है, तो उसमें भी डिफरेंसेस हैं। लोग खाने में टेस्ट अलग-अलग, उसमें भी डिफरेंसेस हैं, बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। Some are rich and some are poor, कुछ गरीब हैं कुछ अमीर भी हैं। सोसाइटी में हर तरह के लोग रहते हैं, ओल्ड भी रहते हैं, यंग भी रहते हैं, और डिफरेंट रिलीजन पाए जाते हैं। हाँ, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि इंडिया जो है वो एक बहुत ही डाइवर्स कंट्री है और बहुत सारे रिलीजन यहाँ पाए जाते हैं। और डिफरेंट कास्ट यहाँ है, कास्ट में भी बटा हुआ है हमारा समाज।
डिफरेंट जेंडर्स पाए जाते हैं। हम लोग देखते हैं कि अलग अलग तरह के जेंडर्स भी हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे डिफरेंसेस हैं जो ऑलरेडी हमारे समाज में पहले से हैं, एग्जिस्ट करते हैं। तो अब इन डाइवर्सिटीज़ जब हैं तो निश्चित कॉन्फ्लिक्ट्स होने की, की संभावनाएँ होती हैं कि डाइवर्सिटी है तो मैं अच्छा हूँ, मैं अच्छा हूँ, ये बातें अक्सर होने लगती हैं समाज में कि कौन बेहतर है, एक तुलना होने लगती है इस इन वैरायटीज़ में, इन डाइवर्सिटीज़ में। तो हम लोग को चाहिए कि एक साथ रहें, but we have to live together and require cooperation of each other. लेकिन हम लोगों को ज़रूरत है कि हम लोग एक साथ रहें समाज में, और इसके लिए टुगेदरनेस होना ज़रूरी है, एक साथ रहना समाज में बहुत ज़रूरी है। और लड़ाई झगड़ा होता रहे ये समाज के लिए अच्छा नहीं है। तो एक शांति स्थापित हो, लोग मिलजुल कर रहें, ये बहुत ज़रूरी है एक सभ्य समाज के लिए। So we have to agree on some basic rules. इसके लिए समाज में कुछ बेसिक रूल्स होने चाहिए जिस पर सब लोग एग्री करते हो, सब लोग उस उन रूल्स को मानते हो। ऐसी व्यवस्था कुछ होनी चाहिए समाज में। अगर ये व्यवस्था नहीं होगी तो अव्यवस्था हो जाएगी, यानी कि सब लोग एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे और कोई कॉपरेशन नहीं रह जाएगा आपस में, समन्वय नहीं रहेगा आपस में, लड़ाइयाँ होंगी, झगड़े होंगे, विवाद होंगे। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए we have to agree on some basic rules, और जिसको सब लोग माने ऐसे रूल्स को बनाना पड़ेगा। So we have to agree on some basic rules. These rules must also be enforceable to all. और ये जो रूल्स होंगे ये सबको, सब पे लागू होंगे, यानी सब लोग इससे इन्फोर्समेंट में इनके होंगे, यानी जो भी नियम बनेंगे उसको सब लोग माने, ये व्यवस्था भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि अगर कोई मान लिया जाए कि एक फुटबॉल की टीम है और उसमें बनाया गया एक नियम कि कोई हैंड से टच नहीं करेगा बॉल को, और पता चला कि एक आदमी हाथ में उठा के लेके बॉल भागा जा रहा है, तो वो क्या कर रहा है कि उस नियम का उल्लंघन कर रहा है। तो ऐसे नहीं होना चाहिए, सब पे वो लॉ जो है, नियम जो है वो लागू होना चाहिए। ऐसे कुछ बेसिक रूल्स फॉर्म करने पड़ेंगे सोसाइटी को अच्छे से चलाने के लिए कि उसमें कॉपरेशन हो, उसमें टुगेदरनेस हो। इसके लिए ये ज़रूरी है कि कुछ फंडामेंटल लॉज बनाए जाए, कुछ बेसिक लॉज बनाए जाए और वो सब पे इन्फोर्सेबल हो, वो उस सब लोग उसको माने। If they do not do so they will be punished. अब वही टीम की बात ले लीजिए, फुटबॉल की टीम की, एक आदमी उठा कर लेके भागा जा रहा है बॉल हाथ में, तो रेफरी क्या करेगा, उसको गेम से बाहर कर देगा कि वो जो है रूल्स को फॉलो नहीं कर रहा है, तो he will be punished. तो the rules of the society The basic rules of the society must be enforceable to all people and the persons who does not follow these rules will be punished by the law, और उनको पनिशमेंट भी मिलनी पड़ेगी, मिलनी चाहिए थ्रू द लॉ। तो ये चीज़ें जब होंगी तब एक नियम बनेगा कि इस तरह से सोसाइटी के लोग रह पाएंगे शांति से। तो हमारा फर्स्ट जो फंक्शन है THE CONSTITUTION का, वो ये कहता है कि the first function of the constitution is to provide a set of rules, a set of rules provide करना CONSTITUTION का काम है, that allows for minimum conditions among members of the society. तो ऐसा कंडीशन लाए जो सबको मंजूर हो। तो कहने का तात्पर्य है कि जो फर्स्ट फंक्शन है CONSTITUTION का वो ये है कि एक कोऑर्डिनेशन बनाया जाए सोसाइटी में। ये ज़रूरी है क्योंकि डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत सारी डाइवर्सिटीज़ है और इन डाइवर्सिटीज़ के कारण कॉन्फ्लिक्ट है। तो उन कॉन्फ्लिक्ट ना हो, कॉन्फ्लिक्ट सोसाइटी में ना हो, इसके लिए the people should lie on some basic rules. तो उनके लिए कुछ बेसिक रूल्स होना चाहिए जिसको वो सब लोग फॉलो करें, और जो नहीं फॉलो करे he will be punished by law. जो ऐसा नहीं करेगा उसको लॉ के द्वारा पनिश किया जाएगा। ये नियम जो है ये पहला फंक्शन है CONSTITUTION का, और CONSTITUTION इसके लिए एक फ्रेमवर्क तैयार करती है कि कुछ बेसिक रूल्स बनाए जाएं जिनको पब्लिक फॉलो करे, जिसके चलते कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो डाइवर्सिटीज़ को लेकर के। तो अब आगे हम लोग नेक्स्ट फंक्शन को आइए देखते हैं। तो आइए सेकंड फंक्शन को देखते हैं, specification of decision making power. Specification of decision making power. The constitution decided who gets to decide what the laws will be. अब यहाँ तक तो ये चीज़ें हम लोगों ने देखी कि कुछ बेसिक रूल्स होने चाहिए एक सोसाइटी को चलाने के लिए, और वो सब पे इन्फोर्स होना चाहिए, वो लॉ जो बने, और जो उन लॉज को नहीं मानेगा उसको पनिश किया जाएगा। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब सवाल ये उठता है, the constitution decide who gets to decide what the laws will be. कौन ये डिसाइड करेगा कि लॉज क्या होने चाहिए, कौन बनाएगा लॉज, लॉज क्या होने चाहिए और उसको कौन बनाएगा, ये कौन डिसाइड करेगा। तो ये CONSTITUTION डिसाइड करता है। The constitution decide who gets to decide what the laws will be.
लॉज क्या होंगे ये डिसाइड कौन करेगा? इसको बताता है TONSTITUTION। CONSTITUTION इस बात को बताता है कि who is going to decide what the laws will be, कि लॉज क्या होंगे इसको बताएगा कौन? इसको डिफाइन करेगा TONSTITUTION। तो TONSTITUTION क्या कहता है? Our democratic constitution say that public will decide. हम लोग एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, अगर डेमोक्रेसी ना रहती, मोनार्की रहती, तो वहाँ राजा डिसाइड करता, अगर डिक्टेटरशिप रहती तो वहाँ डिक्टेटर डिसाइड करता, और अगर जहाँ वन पार्टी रूल होती वहाँ जो वन पार्टी होती वो डिसाइड करती कि लॉज क्या होंगे। लेकिन चूंकि हम लोग एक डेमोक्रेसी को फॉलो करते हैं तो आवर डेमोक्रेटिक CONSTITUTION, और हम लोग का CONSTITUTION भी डेमोक्रेटिक है, तो our democratic constitution say that public will decide, कि पब्लिक डिसाइड करेगी कि उसके लिए कैसे लॉज बनाएंगे और कौन बनाएगा लॉज को। ये कौन डिसाइड करेगा? ये वहाँ के लोग डिसाइड करेंगे। तो अब सवाल ये उठता है कि how should public will decide, कि पब्लिक कैसे डिसाइड करेगी इसको। पब्लिक तो तरह तरह की बातें बोलेगी, वो डिसाइड कैसे करेंगे? कोई कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा सोसाइटी में, तो ये बात कैसे होगी कि कौन से लॉ बनाएंगे और कौन लॉ बनाने जा रहा है। तो public will decide through their representative. तो पब्लिक ये काम जो होगी खुद नहीं करेगी, वो एक विशेष प्रकार की जनसंख्या जहां होगी, जैसे एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, कुछ भी हो सकता है, उतने लोग मिल करके एक रिप्रेजेंटेटिव को चुनेंगे। यानी एक लाख लोग मिलकर के मान लीजिए कि एक रिप्रेजेंटेटिव को चुने, तो वैसे कई रिप्रेजेंटेटिव पूरे कंट्री से चुन करके आएंगे, पूरे सोसाइटी से कई रिप्रेजेंटेटिव चुन करके आएंगे। तो एक आबादी निश्चित होगी कि उस उतनी आबादी और उतनी बड़े क्षेत्र में से एक रिप्रेजेंटेटिव को आप लोग चुन करके भेजें, चुनिए। इतनी आबादी और इतने बड़े क्षेत्र से एक रिप्रेजेंटेटिव चुना जाएगा। तो public will decide who will be the their representative, कि उनका रिप्रेजेंटेटिव कौन होगा, ये पब्लिक डिसाइड करेगी। तो public will decide through their representative. तो पब्लिक ये डिसाइड करने वाली है किसके थ्रू? अपने रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू। तो अब सवाल यह है कि how representative will be elected, कि ये पब्लिक जो है ये रिप्रेजेंटेटिव को कैसे चुनेंगे। सवाल यह है कि पब्लिक जो है वो अब रिप्रेजेंटेटिव को कैसे चुनेगी। तो रिप्रेजेंटेटिव को चुनने के लिए constitution provide a particular manner to elect representative. Representative को चुनने के लिए पार्लियामेंट जो है एक पार्टिकुलर मैनर को बताती है, वो आपको बताएगी कि कैसे चुनना है। कौन बताएगा? ये CONSTITUTION बताएगा एक CONTITUTION ने एक मैनर तय किया हुआ है कि इस फंक्शन के द्वारा रिप्रेजेंटेटिव का चुनाव होगा, जिसको हम लोग इलेक्शन कहते हैं। तो उसको बाद में डिस्क्लोज होगा, लेकिन कैसे चुना जाएगा तो उसकी प्रक्रिया जो होगी, चुनने का जो मेथड होगा, it will be decided through CONSTITUTION और it will be provided in the CONSTITUTION. CONSTITUTION में इसका प्रोविजन होगा कि कैसे रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट किया जाएगा पब्लिक के द्वारा। ठीक है, तो ये भी आंसर सॉल्व हो गया। All the representative from form parliament, और ये जितने भी रिप्रेजेंटेटिव इस तरह से चुन करके आएँगे, they will together form a parliament. जितने भी रिप्रेजेंटेटिव चुन के आएँगे आबादी के अनुसार और क्षेत्र के अनुसार, एरियाज के अनुसार, जितने भी रिप्रेजेंटेटिव चुन के आएँगे, they will together form a parliament. उनको इकट्ठे करके हम लोग उसको पार्लियामेंट कहेंगे कि ये रिप्रेजेंटेटिव इकट्ठे हो गए एक जगह और इन ये क्या है, ये पार्लियामेंट है। All the representative for parliament to decide laws and policy. अब ये रिप्रेजेंटेटिव जो एक पार्लियामेंट फॉर्म कर रहे हैं, they will decide what will be the law. वो डिसाइड करेंगे कि लॉ क्या होने वाला है <coughs> और उनकी पॉलिसीज क्या होने वाली है। The CONSTITUTION provide parliamentary authority, जो ये पार्लियामेंट्री, पार्लियामेंट्री अथॉरिटी बन रही है, तो CONSTITUTION provide parliamentary authority to constitute government in the first place. और यही गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे और गवर्नमेंट जो होगी वो प्रथम स्थान पे होगी, उसका, अ, जो प्लेस होगा वो पहला होगा। सबसे पहले क्या हो गया, गवर्नमेंट हो गई। तो गवर्नमेंट के फॉर्म करने के तरीकों को हम लोगों ने जाना है। फिर से एक बार देखते हैं इसको कि CONSTITUTION decide who gets, uh, who gets to decide what the law will be. ये इतना तो हम लोगों ने पहले पढ़ा कि बेसिक लॉज होने चाहिए। अब ये लॉज जो है कौन बनाएगा, तो ये कौन डिसाइड करेगा, कौन बनाएगा, ये कौन डिसाइड करेगा, तो CONSTITUTION ये कहता है कि वो वहाँ के पीपल डिसाइड करेंगे। पीपल कैसे डिसाइड करेंगे? थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव डिसाइड करेंगे। डिसाइड करेंगे थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव। ये रिप्रेजेंटेटिव को कैसे इलेक्ट करेंगे पीपल? तो एक सर्टेन मैनर दिया हुआ है CONSTITUTION में कि उसके थ्रू ही they will elect their representative. और ये रिप्रेजेंटेटिव मिल करके पार्लियामेंट फॉर्म करेंगे। जितने भी रिप्रेजेंटेटिव मिलेंगे they will form a parliament and this parliament will form a government and government will be in the first place. और गवर्नमेंट जो है वो पहले स्थान पे होगी। ये एक स्पेसिफाइड हो गया कि who is going to make the laws.
for the society. कि कौन लॉ बनाने जा रहा है सोसाइटी के लिए, ये डिसाइड हो गया कि the government is going to be going to form the laws for the society. कैसे वो गवर्नमेंट बनेगी ये भी हो गया कि कैसे गवर्नमेंट पीपल के द्वारा चुन करके रिप्रेजेंटेटिव भेजे जाएंगे जो फॉर्म करेंगे पार्लियामेंट, और parliament will decide who will be, how the government will be formed. तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि, कि CONSTITUTION के द्वारा एक गवर्नमेंट फॉर्म कर दी जाती है। तो वही कहा जा रहा है कि the second function of the CONSTITUTION is to specify who has the power to make decision. कौन डिसीजन लेगा लॉ बनाने का, तो वो पब्लिक लेगी। In the society it decide how the government will constitute, और ये भी बताएगी कि गवर्नमेंट कैसे कॉन्स्टिट्यूट हो, कैसे, कैसे पावर जो है डिसीजन जो है सोसाइटी का वो लिया जाएगा और कैसे गवर्नमेंट फॉर्म होगी। ये दोनों बातें जो है वो सेकेंड फंक्शन है CONSTITUTION का। तो हम लोगों ने इसको अच्छी तरह से समझा। अब आगे तीसरे फॉर्म को हम लोग, फंक्शन को हम लोग देखते हैं। आइए आइए बच्चों तीसरे फंक्शन को देखते हैं, limitation on the power of government. कि गवर्नमेंट के पावर पर क्या कोई लिमिटेशन CONSTITUTION के तरफ से है या नहीं। तो what happened when a government passes a law that is unfair. अगर कोई अनफेयर लॉ पास कर देती है गवर्नमेंट, तो इस स्थिति में हमारी, हमारा CONSTITUTION जो है वो क्या कहता है। Our CONSTITUTION limits the power of government in many ways. ये हमारे गवर्नमेंट के, अ, लिमिट, अ, पावर को बहुत लिमिटेड करता है CONSTITUTION. It is specified in fundamental rights of the citizen and which no government can ever be allowed to violate. कुछ सिटीजन्स को, अ, CONSTITUTION की ओर से फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं और वो जो भी गवर्नमेंट लॉ बनाएगी वो उन फंडामेंटल राइट्स को वायलेट नहीं कर सकती है। यानी कहने का मतलब ये है कि, अ, the citizens of the country have some fundamental rights and government cannot pass any laws and violate those fundamental rights. तो उन फंडामेंटल राइट्स को कभी भी उनको वायलेट करने का अधिकार नहीं है गवर्नमेंट को। यानी ऐसा कानून नहीं बना सकती है जिससे कि सिटीजन्स को जो CONSTITUTION की ओर से फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं वो वायलेट हो। तो citizen will normally have the right to some basic liberties. कुछ बेसिक लिबर्टीज CONSTITUTION की ओर से प्रोवाइड किए गए हैं, आइए उनको देखते हैं। To freedom of speech, freedom of speech का अधिकार है, freedom of consciences, freedom of association, freedom to conduct a trade और बिजनेस एटसेट्रा। कुछ फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, वो सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं जिनको हम लोग चैप्टर नंबर टू में बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, इसलिए अभी यहाँ पे मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ कि ये फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, बट जस्ट इतना समझना है अभी कि कुछ fundamental rights are provided by the constitution to the citizens and government cannot make any law that violates those rights. तो ये चीज़ यहाँ पे उनके लिमिटेशंस को बताती है कि वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट में जाकर कोई लॉ नहीं बना सकते हैं। These rights can be limited during the time of international emergency. अगर देश पे कोई आ, आ, ऐसा संकट है जो बहुत इमरजेंसी संकट है, तो उस स्थिति में इन जो प्रोवाइड किए गए हैं TUTORIALS की ओर से फंडामेंटल राइट्स, इनको इन इनको कुछ लिमिटेड किया जा सकता है। तो the third function of the constitution is to set some limits on what a government can impose on the citizen. Government क्या इम्पोज करेगी, किस तरह से इम्पोज करेगी, ये बताया गया है कि वो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट नहीं कर सकती है। This limits are fundamental in the sense that government may never trespass them. कि ये फंडामेंटल इसलिए हैं क्योंकि इनको कभी गवर्नमेंट ट्रेसपास नहीं कर सकती है, इनके विरोध में जाकर कभी कोई लॉ फॉर्म नहीं हो सकते हैं। ये हमारा TUTORIALS कहता है and this is the third function of the constitution. तो आइए अब फोर्थ फंक्शन को भी हम लोग समझते हैं। तो बच्चों आइए फोर्थ फंक्शन को देखते हैं, aspiration and goal of society. Aspiration of go and goals of society जो होती है, उन एस्पिरेशंस और गोल को फुलफिल करने के लिए हमारा हमारे TUTORIALS ने गवर्नमेंट को कुछ स्पेस दिया है, एक फ्रेमवर्क बनाकर दिया है जिसमें वो उन गोल्स और उनके एस्पिरेशंस को फुलफिल कर पाए। The Indian constitution provide an enabling framework, ऐसा फ्रेमवर्क उनको प्रोवाइड किया गया है for the government to do certain positive things, कुछ पॉजिटिव थिंग्स करने के लिए जो एस्पिरेशन और गोल्स के रूप में हो सकते हैं सोसाइटी के, उनको फुलफिल करने के लिए TUTORIALS ने कुछ एक फ्रेमवर्क उनको अवेलेबल कराया है गवर्नमेंट को। Express the aspiration and goal of society, aspiration और गोल्स को फुलफिल करने के लिए लोगों के TUTORIALS ने गवर्नमेंट को एक फ्रेमवर्क दिया है जिससे वो उस, उनको पूरा कर सके। The farmer framers of the Indian constitution thought that each individual in the society have all that is necessary for them to lead a life of minimum dignity and social self-respect, minimum material well-being, education, etc.
इनको पूरा करने के लिए <clears throat> जो एस्पिरेशंस और गोल्स हैं उनको पूरा करने के लिए वो क्या हो सकते हैं, तो वो मिनिमम चीज़ें हैं जो पूरी होनी चाहिए लोगों को। उनके डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट मिलना चाहिए उनको सोसाइटी में, ये तो ज़रूरी है। और उनको अपने वेलबींग के लिए एक पर्याप्त मात्रा में धन की आवश्यकता है, वो भी उनको पर्याप्त ढंग से रोटी, कपड़ा और मकान उनको उपलब्ध हो, और एजुकेशन उनको उपलब्ध होना चाहिए। ये कुछ ऐसी एस्पिरेशंस हैं जो कि फुलफिल करना चाहिए हर गवर्नमेंट को, और इसके लिए CONSTITUTION ने कुछ प्रोविजंस किए हैं in the CONSTITUTION. The Indian CONSTITUTION enables the government to take positive welfare measures, some of which are legally enforced. उनको ये सारा कुछ करने के लिए <clears throat> CONSTITUTION ने इनेबल किया है कि वो कुछ उनके एस्पिरेशंस और गोल को फुलफिल करने के लिए कुछ पॉजिटिव वेलफेयर मेजर्स अपना सकते हैं, और उनको पूरा करने के लिए they can use legal enforcement by making laws. Legally उसको इन्फोर्स कर करके उसको कैपेबल बनाया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि एक अनटचेबिलिटी बहुत दिनों से इंडियन सोसाइटी में फैली हुई थी और उसको ख़त्म किया जाना ज़रूरी था, लेकिन ये डिमांड थी सोसाइटी की, लेकिन सोसाइटी खुद नहीं कर रही थी इस चीज़ को बंद, अनटचेबिलिटी को। तो फिर CONSTITUTION में प्रावधान करके उसके लिए कानून पास किया गया, उसके लिए कानून बनाया गया और उसको एक <clears throat> उसको इलीगल बना दिया गया कि अगर कोई अनटचेबिलिटी के करता हुआ पाया जाएगा तो ये एक ऑफेंस होगा, एक अपराध की श्रेणी में आएगा और he will be punished by law, और उसके लिए उसको कानून के द्वारा सज़ा मिल सकती है। तो ये प्रावधान करने के बाद हम देखते हैं कि धीरे-धीरे सोसाइटी में अनटचेबिलिटी बहुत कम हो गई, ना के बराबर रह गई है अब अनटचेबिलिटी। तो एक कानून बना करके इसको इन्फोर्स किया गया क्योंकि ये एस्पिरेशन और सिटीजन्स का गोल था जिसको अचीव करना था। तो पीपल्स चाह रहे थे कि समाज से इस तरह की बुराई हट जाए, लेकिन समाज उसको अपनाए हुए था, उसको छोड़ भी नहीं रहा था, यानी अपने आप से नहीं छोड़ना था उसको, या नहीं छोड़, छोड़ना चाह रही थी समाज। लेकिन जब कानून के रूप में इसको अपराध बना दिया गया तो ये चीज़ें धीरे-धीरे समाज से बंद हो गई। तो इसी तरह एस्पिरेशंस और गोल को फुलफिल करने के लिए कुछ प्रोविजंस, एक फ्रेमवर्क दिया गया है जिसमें वो एक लॉज बना करके उन चीज़ों को सामने ला सकती है government. Such enabling provision have the support of the preamble to our CONSTITUTION. <clears throat> हमारे प्रस्तावना में कुछ चीज़ें दी गई हैं और उन बातों को बिल्कुल इन्फोर्स किया जाना चाहिए क्योंकि CONSTITUTION की वो आधारभूत चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें हैं CONSTITUTION की। तो जो चीज़ें पैरम्बल में दी गई हैं उनको इम्प्लीमेंट एनी how करना चाहिए अगर उसमें कोई समाज में दिक्कत आ रही है तो।
The directive principle of states of policy also enjoys government to fulfill certain aspirations of the people. Constitution ने directive principle of state of policy बना रखी है, जो मदद करती है सरकार को कि क्या करे क्या ना करे सरकार, इन बातों को बताती है। इनको आगे चल के हम लोग डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे लेसन्स में। तो वो भी मदद करती है गवर्नमेंट को to enforce laws and to fulfil the aspiration and goals of the cities. So the fourth function of a, a constitution is to enable the government to fulfill the aspiration of a society and create condition for a just society. एक न्यायप्रिय सोसाइटी बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि CONSTITUTION को कुछ ऐसी, ऐसा एक फ्रेमवर्क दिया जाए जिससे गवर्नमेंट को स्पेस मिले टू मेक सम लॉज और उसके द्वारा वो सिटीजन्स के एस्पिरेशंस और गोल को फुलफिल कर पाए। तो ये चीज़ें होनी चाहिए एक CONSTITUTION में, ये फंक्शन है CONSTITUTION का। तो आज के, आज हम लोगों ने चार फंक्शंस पढ़े और उम्मीद है कि आपको वो समझ में आया होगा अच्छी तरह से। तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए इसको, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.